लोग ने देख लिया है she Hulk का एपिसोड वन, यानी कि अभी तो हम लोग को बहुत कुछ देखना बाकी है। इन टोटल ये जो सीरीज़ है ये पूरे नौ एपिसोड की है, यानी कि इसमें बहुत कुछ कवर होना है। हालांकि पहले एपिसोड में जैसे कि होता है हमेशा बताया जाता है एक सुपर हीरो के ओरिजिन के बारे में, जो कि काफ़ी डिटेल में डिस्क्राइब किया गया है। और यहाँ पे हैरानी की कोई बात नहीं है क्योंकि यहाँ पे ब्रूस को भी उतना ही इंपॉर्टेंस दिया जा रहा है जितना कि जेनिफर को। यानी दोस्तों ऑल टुगेदर इन दोनों का जो डुओ है वो ऑडियंस को काफ़ी हंसाता है। लेकिन इन सब के अलावा दोस्तों यहाँ पे जो she Hulk की जर्नी है ये तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आगे जाके ये दो चीज़ से कनेक्ट होने वाली है। पहली तो थंडरबोल्ट्स और दूसरी वर्ल्ड वॉर हल्क। अब देखते हैं कि आगे क्या होगा। हालांकि इसमें बहुत कुछ है समझने को जो कि ऑडियंस को हैरान कर देगा। तो दोस्तों कंप्लीट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग कर दीजिए वीडियो को लाइक और कमेंट करके बताइए कि she Hulk के इस आज के एपिसोड को आप पाँच में से कितना स्टार देंगे। साथ ही साथ जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी ComicBoK Talks फैमिली का हिस्सा बन जाइए। तो दोस्तों हम लोग शुरुआत करते हैं बिल्कुल नई अपडेट से। दोस्तों यहाँ पर स्टार्टिंग में जेनिफर वॉल्टर्स के कुछ आगे के सीन दिखाए गए, यानी कि उसके she Hulk बनने से पहले जहाँ पर वो केस लड़ने जा रही है और यहाँ पर उसकी बेस्ट फ्रेंड चाहती कि वो she Hulk बने, लेकिन उसका एक कंपेनियन है जो ये बिल्कुल नहीं चाहता है। उसके बाद दोस्तों वो ऑडियंस से बात करती है, यानी कि फोर्थ वॉल ब्रेक करती है। अब दोस्तों यहाँ पे इसके पास भी डेडपूल जैसी एक पावर है ये सब करने की, और एक कॉमिक बुक में भी ऐसा कर चुकी है जो कि ऑडियंस के लिए किसी सरप्राइज से कम नहीं होगा। लेकिन इन सब के अलावा जब हम लोग को पास दिखाया जाता है तो वही सीन आता है जो कि हम लोग को प्रोमो में दिखाया गया था, यानी कि ब्रूस और वो जा रहे थे और यहाँ पे कैप्टन स्टीव रॉजर्स की बातें कर रहे थे। लेकिन तभी एग्जैक्टली उसी मोमेंट पे दोस्तों एक सकारियन स्पेसशिप आ जाता है और उनकी गाड़ी पलट जाती है। अब दोस्तों यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि दोनों लोग को काफ़ी चोटें लग जाती हैं। लेकिन दोस्तों हम लोग को एक और चीज़ पता चलती है कि ब्रूस ने अपने हाथों में एक अजीब सा प्रोटोटाइप बनाया था जो कि उसे वापस से ब्रूस बैनर बनाता है, और वो प्रोटोटाइप उसी समय टूट जाता है और बस हल्क बनने लगता है। लेकिन तभी हम लोग नोटिस करते हैं कि दोनों की बॉडी में चोटें लगी हुई थी और इसी वजह से दोनों का जो ब्लड है वो एक दूसरे में मिल जाता है, जिसकी वजह से जेनिफर वॉल्टर्स के पास हल्क की पावर आ जाती है और वो कहीं भाग जाती है। अब दोस्तों यहाँ पे उसे कम्प्लीटली ट्रांसफॉर्म होते हुए नहीं दिखाया गया। यहाँ पे मैं ब्रूस बैनर की बात कर रहा हूँ, यानी कि अभी भी वो प्रोफेसर हल्क बना हुआ है, यानी कि उसके अंदर का हल्क बाहर नहीं आया है। क्योंकि दोस्तों एक टाइम पे मुझे ऐसा लग रहा था ये जो मशीन है ये प्रोफेसर हल्क को कंट्रोल करती है, यानी कि अगर ये मशीन टूट जाएगी तो हो सकता है हम लोग को आगे जाके इनक्रेडिबल हल्क दिखाई देगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। उन सब के बाद आगे जाके यहाँ पे जेनिफर वॉल्टर्स एक क्लब में चली जाती है। यहाँ पे कुछ लड़के उसे छेड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन पहली बार हम लोग को उसका पूरा she Hulk का ट्रांसफॉर्मेशन दिखाई देता है। उसके बाद यहाँ पे ब्रूस उसे एक अजीब से आइलैंड पे ले आता है जो कि होता है टेक्सास में, कि स्पेशली टोनी स्टार्क ने उसके लिए बनवाया था। अब यहाँ पे दोस्तों ये सब जो इवेंट्स हुए होंगे ये ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर के बाद के होंगे कि यहाँ पे दोस्तों हल्क को एक मौका मिला है अपनी बॉडी को कंट्रोल में लाने का। यहाँ पे टोनी स्टार्क की हम लोग को काफ़ी टेक्नोलॉजीज हम लोग को दिखाई दे रही है जो कि ब्रूस बैनर के बायोलॉजी को समझने में उसकी काफ़ी हेल्प कर रही होगी। और यहाँ पे ब्रूस जेनिफर वॉल्टर्स को बताता है कि उसके ब्लड ट्रांसफ्यूजन की वजह से जो कि एक एक्सीडेंट था उसके पास भी हल्क जैसी ताकत आ गई है।
लेकिन दोस्तों कमाल की बात यह है कि उन दोनों में एक चीज़ कॉमन है कि वो लोग जब गामा को ऑब्जर्व करते हैं तब वो लोग हल्क बन जाते हैं। लेकिन यहाँ पे जेनिफर वॉल्टर्स के ब्लड से ब्रूस बैनर का जो हाथ है वो एवेंजर्स एंड गेम में स्नैप करते वक्त डैमेज हो गया था, वो भी ठीक हो जाता है जेनिफर की वजह से। यानी कि दोस्तों उसके ब्लड सैंपल में कुछ तो खूबी होगी। लेकिन यहाँ पे हम लोग एक और चीज़ नोटिस करते हैं, यहाँ पे जो प्रोफेसर हल्क है वो ब्लड सैंपल को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, इन फ्यूचर कोई इसका गलत इस्तेमाल ना करे। अब दोस्तों ये सीधा रेफरेंस है अबोमिनेशन का। आप लोग को पता है ना वो कैसे बना था। वैसे हाँ, एक और विलन की पॉसिबिलिटी थी आगे जाके हम लोग को दिखाई दे सकता है, जो कि अबोमिनेशन के साथ ही था, वो और कोई नहीं जिसका नाम है द लीडर. इसके बारे में हम लोग और डिटेल में बात करेंगे। अब हालांकि यहाँ पे जेनिफर को बिल्कुल पसंद नहीं है हल्क बनना, लेकिन फिर भी दोस्तों ब्रूस ने कहा है अब तो चेंजेस हो गए हैं और इसे दोबारा पीछे नहीं किया जा सकता है। इन सब के अलावा दोस्तों यहाँ पे हम लोग देखते हैं एक्सपेरिमेंट, जहाँ पे ब्रूस बैनर का ये कहना है हल्क तभी बाहर आता है जब आदमी या तो डरा हो या तो गुस्से में हो। लेकिन दोस्तों एक तीसरा रीज़न है जो कि ब्रूस जेनिफर को नहीं बताया है और ऑडियंस को उसे इनडायरेक्ट वे में समझना चाहिए। आप लोग नोटिस करेंगे एवेंजर्स के समय ब्रूस ने क्या कहा था कि वो बहुत निराश हो गया था और अपने आप को ख़त्म करने की कोशिश किया था, लेकिन तभी उसकी दूसरी पर्सनालिटी हल्क आके उसे बचा लेती है। और ऐसा कुछ सीन दोस्तों हम लोग को इनक्रेडिबल हल्क में देखने को मिला भी था। यानी दोस्तों एक बात तो कंफर्म है, हल्क भले डर के मारे बाहर ना आए या गुस्से में ना आए, लेकिन अगर हल्क की पर्सनालिटी को ऐसा लगेगा कि उसकी जान को खतरा है तो ज़रूर बाहर आएगा। वैसे कुछ जेनिफर वॉल्टर्स के केस में हुआ था। यहाँ पे जब ब्रूस ने वो खतरनाक मशीनें ऑन की थी तो यहाँ पे जेनिफर काफ़ी डरी हुई थी, लेकिन तब भी उसके अंदर का हल्क नहीं बाहर आ रहा था। लेकिन जब उसकी पर्सनालिटी को लगा कि उसको खतरा हो सकता है, यानी कि वो मर सकती है, तब वो बाहर आ गया। लेकिन मज़े की बात यह है जैसे कि हल्क के अंदर दो पर्सनालिटी एग्जिस्ट करती है, जिसे उसे ऑलमोस्ट 10 से 15 साल तक बैटल करना पड़ा और उसे कंट्रोल करने के लिए उसे बाद में प्रोफेसर हल्क बनना पड़ा। वैसा तो कुछ दोस्तों जेनिफर के केस में नहीं है। और ये देख के ब्रूस बैनर को जेनिफर से थोड़ी जलन भी होती है और यहाँ पे उनकी ट्रेनिंग शुरू हो जाती है। यहाँ पे दोस्तों जेनिफर को हम लोग देख सकते हैं, वो यहाँ पे एजिलिटी में ब्रूस से काफ़ी ज़्यादा आगे है, यानी दोस्तों वो चीज़ों को काफ़ी जल्दी सीख भी रही है। लेकिन दोस्तों तब भी उसको एक बात से प्रॉब्लम यह है कि उसकी जो हल्क की पर्सनालिटी है कहीं उसके कैरियर में आके उसे परेशान ना करने लगे। वही ब्रूस बताता है कि अब तुम्हें इसे संभालना होगा, चाहे तुम इसे पसंद करो या फिर ना करो। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों ये है, यहाँ पे प्रोफेसर हल्क का जो पहला वाला एपिसोड का सीन है वो काफ़ी डिटेल में दिखाया गया, लेकिन क्या आगे के एपिसोड में भी हम लोग को वो देखने को मिलेंगे, अब ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन उसके बाद दोस्तों प्रेजेंट का सीन दिखाया जाता है, यानी कि जेनिफर को एक केस लड़ने जाना है और यहाँ पे उसकी कंपेनियन से बोलने की कोशिश करते हैं कि कुछ गड़बड़ मत करना। अब दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि वो पूरे कंट्रोल में कि वो कब she Hulk को ला सकती है, यानी दोस्तों वो चाहे तो गुस्से में भी हो तब भी she Hulk उसके अंदर रहेगा। यानी इसका मतलब ये है दोस्तों जेनिफर का सबसे ज़्यादा कंट्रोल है। और यहाँ पे तभी एंट्री हो जाती है विलन की, जो कि है टाइटेनिया। यहाँ पे इसके बारे में ज़्यादा कुछ नहीं बताया गया, लेकिन हाँ उसे देख के बस इतना लग रहा है कि उसके पास सुपर स्ट्रेंथ है। लेकिन अगर आप लोग कॉमिक बुक पढ़ेंगे तो इसके बारे में और डिटेल में समझाया गया और ये she Hulk की सबसे बड़ी विलन है। इन सब के बाद दोस्तों इन दोनों में एक बैटल होती है, जहाँ पे she Hulk इसे बड़ी आसानी से हरा देती है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे बात यह है कि अभी आगे जाके हम लोग को ट्रेलर में कुछ और ऐसे विलन दिखाई देंगे जिनके बारे में ज़्यादा कुछ रिवील नहीं हुआ है। ऊपर से दोस्तों यहाँ पे बहुत जल्दी वोंग की भी एंट्री होने वाली है और अभी तक हम लोग को अबोमिनेशन भी देखने को नहीं मिला है। तो यहाँ पे अभी तो ये बस शुरुआत है, आगे हम लोग को बहुत कुछ पता चलेगा। लेकिन इन सब के अलावा यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा ऑडियंस का, क्या आगे जाके हम लोग को इनक्रेडिबल हल्क देखने को मिलेगा? यानी दोस्तों प्रोफेसर हल्क को ऑडियंस काफ़ी पसंद करती है एवेंजर्स एंड गेम तक, लेकिन अब उन्हें वैसा हल्क चाहिए जो कि काफ़ी खतरनाक हो। और जैसा कि यहाँ पे बहुत पहले से कंफर्म हो गया कि she Hulk के हर एक एपिसोड में यहाँ पे एंड में हम लोग को एक पोस्ट क्रेडिट सीन दिखाया जाएगा, तो वैसे कुछ देखने को मिला है। यहाँ पे जेनिफर और हल्क एक साथ ड्रिंक करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आप लोग तो जानते हैं वो लोग कभी टल्ली हो ही नहीं पाएंगे। और यहाँ पे जेनिफर रो रही है कैप्टन स्टीव रॉजर्स के लिए कि आखिरकार इतना हट्टा कट्टा इंसान, इतना सुंदर, कैसे वर्जिन मर गया। यहाँ पे फिर उसको रोता हुआ देख प्रोफेसर हल्क उससे एक राज ओपन कर देते हैं कि वो वर्जिन नहीं थे बल्कि वो अपनी वर्जिनिटी खो दिए थे 1943 यूएसए के एक मिशन पे। और यहाँ पे जेनिफर होश में आते हुए बोलती है मुझे पता था। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट सवाल ये आता है कि आखिर वो लड़की कौन थी? जाहिर सी बात है वो और कोई नहीं बल्कि पैगी कार्टर ही होंगी। अब देखते हैं आगे और कितने पोस्ट क्रेडिट सीन आते हैं। और रही बात सकारियन स्पेसशिप की, तो वो अभी भी अर्थ पे है, यानी कोई तो उसके अंदर आया होगा, हल्क को तलाश रहा होगा। तो दोस्तों ये थी एक अमेजिंग अपडेट जो कि रिलेटेड थी she Hulk के एपिसोड 1 से। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। बस आपकी क्या इस पर्टिकुलर टॉपिक पे अपनी व्यू जरूर कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आप ऐसे सुपर हीरो कंटेंट एंजॉय करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे सुपर हीरो फैमिली का हिस्सा बन जाएगा।